दोस्तों, मोदी विरोध में हर साल हर वर्ष एक नया आइकॉन ढूँढने वाली जो प्रथा है वो लगातार चालू है, जारी है। और इसीलिए आपको शायद याद होगा कि 2014 में जब से मोदी सरकार आई है तो पहले 2015 में कन्हैया कुमार की खोज की गई, 2016 में जिग्नेश मेवाणी की खोज की गई, 2017 में शहला राशिद की खोज की गई, 2018 में उमर खालिद की खोज की गई, 2019 में आपने देखा कि किस तरीके से स्वरा भास्कर जैसे लोगों की खोज की गई, 2020 में दिलजीत दोसांझ खोज लिया गया, 2021 में राकेश टिकैत की खोज हो ही रही थी, आविष्कार हो ही रहा था कि अब जाकर अंतर्राष्ट्रीय पोस्टर बॉय भी मिल चुके हैं, इन्हें पोस्टर गर्ल भी मिल चुके हैं। तो उसमें जो सिंगर है रिहाना और उसके अलावा आपके ग्रेटा थनबर्ग जो कि एनवायरमेंटलिस्ट कहती है अपने आप को, वो भी इनको नए नए पोस्टर बॉय मिल गए हैं ताकि मोदी विरोध में किसान का कृषि कानूनों पर विरोध के लिए उन्हें देश में अब जो राजनीतिक विपक्ष है वो तो इतना आलसी बना हुआ है कि इनको रोज हर साल एक नया पोस्टर बॉय पोस्टर गर्ल ढूंढना पड़ता है। वो तो बिल्कुल जायज बात है, ढूंढते रहे। और हो सकता है कि मोदी विरोध में देश विरोधी ताकतों से भी ये हाथ मिलाना चाहे तो मिला सकते हैं। पर ग्रेटा थनबर्ग की बात करते हैं। ग्रेटा थनबर्ग क्योंकि एक बहुत बड़ी एनवायरमेंटलिस्ट के नाम पर, क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट के नाम पर बहुत फेमस हुई है, तो ग्रेटा जी ये जरा बताइए कि एक जो मांग निकल कर आई है इस पूरे फार्म लॉज के नाम पर प्रोटेस्ट के अंदर, वो है कि एयर पोल्यूशन का जो नियम कानून बना है, खासकर जो स्टबल बर्निंग को लेकर, जिससे कि दिल्ली वालों की सेहत पर कितनी आफत आई है, कितना पोल्यूशन हुआ है और कितना पोल्यूशन उससे बढ़ता है, उसको हटाने की मांग की है इन तथाकथित किसान ग्रुप्स ने। तो क्या आप इसके साथ हैं? और रिहाना जी का जहां तक सवाल है, वो बहुत अमीर है, किस तरीके से अपना पैसा खर्चती हैं और क्या-क्या वो करती हैं उसमें मुझे नहीं जाना, मैं मॉरल पुलिस तो हूं नहीं, वो उनकी मर्जी है। पर रिहाना जी ये भी बता दीजिए, क्योंकि आप एक बड़ी फेमिनिस्ट है, सिविल राइट्स के ऊपर काफी बातें रखती हैं, तो जो तथाकथित ये किसान नेता है, इन्होंने जब हिंसा की और 400 पुलिस वाले हमारे घायल हुए, उसकी तस्वीरें आपने देखी होंगी या शायद नहीं देखी होंगी, जिस तरीके से बात निकल कर आई कि दिल्ली पुलिस के लोगों को उनको अगवा भी करना था, हॉस्टेज लेना था, जिस तरीके से तलवार से उन पर हमला किया गया, जिस तरीके से वो वीडियोस आपने देखे होंगे रेड फोर्ट के, जिसमें कि पुलिस वालों को धक्का मारकर नीचे गिराया गया, तो दिल्ली पुलिस के जो कर्मचारी हैं उनके मानवाधिकार नहीं है क्या? और जो ये बात मानव अधिकारों की करते हैं तो जिन संगठनों का समर्थन इन पूरे किसान आंदोलन, तथाकथित किसान आंदोलन को है, माओइस्ट ग्रुप का, उन्होंने कितने भारतीय लोगों को और भारतीय सुरक्षा कर्मियों को मारा है, उनके कोई मौलिक बुनियादी अधिकार और जीने के अधिकार नहीं है क्या? तो इनके मौलिक अधिकारों के बारे में या इनकी बुनियादी ज़िंदगी के अधिकारों के बारे में शायद बोलना मुनासिब नहीं होगा, चीन पर भी बोलना मुनासिब नहीं होगा, परंतु भारत में कुछ लोग जो इस पर बहुत उत्साहित हो रहे हैं कि रियाना ने बात रख दी या ग्रेटा थनबर्ग ने बात रख दी, उनका तो मुझे समझ में आता ही है। वैसे ही वो हमेशा मोदी विरोध में भारत की बदनामी हो, भारत की छवि खराब हो, उसके लिए निरंतर इनका प्रयास होता है और भारत के खिलाफ देश और दुनिया में बातें हों, वो उनको बिल्कुल लाजमी लगता है मोदी विरोध में, तो वो तो अपना एजेंडा चलाते रहे। पर जो कि रियाना ने इतने बड़े सवाल उठाए हैं, तो रियाना जी ये भी बता दे कि महिलाओं के बारे में जो विचार इन लोगों की है, राकेश टिकैत और नरेश टिकैत के परिवार की है, जरा आप गूगल करके पढ़ लीजिए कि क्या वो सोचते हैं महिलाओं के अधिकारों के बारे में, महिलाओं को काम करने के बारे में, महिलाओं को स्वतंत्र विचार से, आज़ादी से शादी करने के बारे में उनके थोड़े विचार पढ़ तो लीजिए उनके खाप पंचायतों के। और उसके अलावा मा, मानव अधिकारों की बात है तो पुलिस के मानव अधिकारों पर भी कुछ ज्ञान दे दीजिए। जहाँ तक एनवायरनमेंट की बात है तो एनवायरनमेंट पर क्या अभी कानून उन्होंने रद्द करवाया है इन गुटों ने, इन ग्रुप्स ने, उसके बारे में ग्रेटा थनबर्ग पढ़ ले। पर देखिए हर साल एक नया पोस्टर बॉय और पोस्टर गर्ल तैयार करने की जो इनकी कवायद है, शुरुआत हुई कन्हैया कुमार से, जिग्नेश मेवाणी, उसके बाद आपकी वो कश्मीर वाली शहला राशिद, शाह फैजल, उमर खालिद, स्वरा भास्कर, दिलजीत दोसांझ, अब राकेश टिकैत, रियाना और ग्रेटा थनबर्ग। ये लगातार जारी है, ये नए नए पोस्टर बॉय खोजते रहेंगे। बस इतनी सी बात कहना चाह रहा था। प्लीज़ अगर आपको ये बात पसंद आई, समझ में आई और दो मिनट में अगर आपको लगा कि मैंने इनका पर्दाफाश कर दिया है तो इसको प्लीज़ सर्कुलेट कीजिए और इस यूट्यूब वीडियो को भी सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।